भारत के मुख्य नायदिश जस्टिस टियेश ठाकूर जी, के इंदर में मंत्री परिशत के मेरे साथी सिमान दविशंक पुसाद जी, देली के उपराजपाल सिमान नजीब जंग जी, देली के मुख्य मंत्री शिमान अर्विन जी, देली उचनाले के मुख्य दायदिश जस्टिस जी रोहिणी जी, देली उचनाले के नायदिश जस्टिस बदर दुरेश एमज जी, जी, उपस्ति सभी सुप्रिम कॉर्ट के वरिष्ट महनुभाव, देली हाई कॉर्ट के सभी वरिष्ट महनुभाव, बार के मित्र है, मुझे कभी कॉर्ट में जाने का सौभाग्य प्राप्त नहीं हुआ है, लेकिन मैंने सुना है कि वहाँ बड़ा गंभीर वातावरण होता है, और शायद उसका प्रभाव यहाँ भी नजर आ रहा है, पचास साल का उसर मना रहे हो, कुछ तो मुस्कराईए, यहाँ तो मैं समझ सकता हूँ, ताकि कोई गलत परसेप्शन न बन जाए, यहाँ तो आज डोंट थिंग कोई प्रब्लम है, पचास साल की आत्रा इस कायर को सब के सह्योग से यह वकाम प्राप्त हुआ है, जाए बाहर के मित्र हो, जाए किसी जमाने भी कॉम्पूटर नहीं था, कोई बाहर बैठकर टाइपी करता होगा पैड़ के नीचे, या कोई डाइस पर बैठकर के जाए तोलता होगा, या हो सकता है किसी परिशर में लोगों को चाहिए भी पहुचाने वाला कोई व्यक्ति होगा। हर किसी का इसमें योगदान है, अपने अपने तरीके से कॉंटिबुशन है। आज जब 50 साल मना रहे हैं तब हर किसी के कॉंटिबुशन का हम सहर स्विकार करें। उनके परती अपने कृतिग्याता का भाव अभीवेक्त करें। और हर किसी ने अपने अपने तरीके से इस व्यवस्ताव में कुछ निकुछ वैल्यू एडिशन किया होगा। हर एक का कोईिन कोई सकारात्वक जोगधान होगा। और यही सकारतवक कॉंटिबुशन का पुंच इंश्टिटूशन की परतिष्था को बढ़ाता हैं। इंस्टिटूशन की एहमियत को बढ़ाता है और दिनों दिन इंस्टिटूशन की आवश्रता अधिक महसूस होती है। मुझे विश्वास हैं कि भारत की समिधान के प्रकाश में देश के सामान्य नागरिकों की आशा आकांग्षा हैं उसको पूर्ण करने में जिस किसी के पास जो जिम्मेवारी हैं उसको पूरा करने का भरसक प्रयास करना चाहिए हर किसी ने करना चाहिए आज 31 अक्तूबर दिल्ली हाइकोर्ट को 50 साल आज 31 अक्तूबर भारत की एक्ता के लिए जीवन खपाने वाले सरदार वल्लुभाई पटेल की जन्मजैंती भी है महत्मा गांधी के अनन्य सहियों की के नाते जन्सामान्य को अतिकार के लिए आंदोलित करना एक बैरिस्टर के नाते जिन्द की गुजार सकते थे वो भी शायद इस परिवेश में उत्तम से उत्तम केरियर बना सकते थे लेकिन देश की आवश्यक्ता के लिए बैरिस्टर के नाते जिन्द की गुजारने के बजाए देश के लिए अपना सब कुछ आहूद करने के लिए निकल पड़े सरदार साब के एक बहुत बड़ी सेवा जो आज भी देश याद करता है कि आजाध हिंदस्तान की शांसकी ये व्यवस्ता को भारतियता का रूप देना ऑल इंडिया सिविल सर्विस जैसी व्यवस्ताओं को विख्षित करना एक बहुत बड़ा हूं का कॉंटिबिशन में मान सकता हूं देश की यत्ता का तो था ही था और हम देख रहे हैं कि भारत जैसे विविद्यताओं से भरे देश में आल इंडिया सिविल सर्विस की व्यवस्ता के कारण किसे ने किसी मात्रा में एक तंतु जुड़ा रहता है एक सेतु बना रहता है और डिस्टिक में बैठा हुआ अफसर भी उसकी ट्रेनिंग ऐसी हुई है कि वो राष्ट्रिय परिवेश में चीजों को तोलता है सोचता है और नेने प्रक्रिया में अपनी भूमी का आधा करता है अल इंडिया सिवील सर्वीश के सपनों को अलेगलग रूपे में देखा गया दिरी दिर स्पही वर्व होते कई कई व्यवस्ताइं खड़ी एक चर्चा का विश्य रहा अल इंडिया जूरिशन सर्वीश का विवादों में रहा है लेकिन लोक तंत्र का ये मुलवूत पींड है वाद और विवाद और समवाद चर्चा होनी चाहिए बहस होनी चाहिए सर्दार साम ने जिस ववस्ता को खड़ा किया था जिसको आगे कई लोगों ने बढ़ाया था यहां ऐसे ऐसे लोग बैठे हैं कि हो सकता है इस एक मन्थन को क्योंकि हम लोग इसमें कोई ज्यादा कॉंट्रिबूट नहीं कर सकते हैं और नहीं हम करेंगे तो कोई लाग होगा लेकिन यहां जो लोग बैठे हैं हो काफी कुछ कॉंट्रिबूट कर सकते हैं इस देश का दलीद, पीडीद, सोशित, बंचित, गरीब, उपेचित, समाज के एक दम से नीचे के तप्पे से आने वाला वेक्ती, क्या उसको भी इस चेंड में इस विवस्ता में आने का उसर मिल सकता है क्या, कैसी कोई नई विवस्ता बन सकती है क्या, जिसमें, क्योंकि अब पहले की जमाने में नाइक अक्षेतर की सीमा का एक दायरा था, अब वो इतना विस्त्रित हो चुका है और इतना ग्लोबल हो चुका है, कि शायद पिछले, तीस साल पहले किसे ने सोचा भी नहीं होगा, आज उसका धायरा भत्र, नजाने कैसी कैसी समझ्याएं, अदालत के सामने खड़ी हो जाती है, कि अदालत के लिए भी समाल खड़ा हो जागा, अरे भाई, ये कवा से विश्या आया, क्या बैंक्राउंड है इसका, क्या पहलू है इसकी, जिस पकार से टेक्नोलोजी ने दुनिया में अपनी जगा बना दी है, तो चुनावतिया भाग बड़ी है, लेकिन चुनावतियों से भागना इंसान का स्वभाव नहीं होता है, चुनावतियों से, रास्ते खोजना, capability बढ़ाना, अगर टेक्नोलोजी के आवश्यक्ता है, तो उसको जोड़ना, अज जब हम 50 साल एक ववस्था के बना रहें, तब 50 साल के अनुभाव के आधार पर, हम आने वाले अपना रोल में कोई बना सकते हैं क्या, और मिल करके बनाना पड़ेगा, कोई एक जगा से चीज़े हो नहीं सकती है, लेकिन इस देश के पास सामर्त है, बन सकते हैं रास्ते, ऐसा नहीं एक नहीं बन सकते हैं, रास्ते खोजे जा सकते हैं, और खोजने का अविरत प्रयास भी चलते रहना चाहिए, किसी भी चीज के दर्बाजे बंद नहीं किये जा सकते हैं, और तभी जाकर के बड़ला होता है कि यह बात ही है कि अधालतों में जो लोग बैठें है उनीक प्रयासों से और उनीक के कॉंट्रिबूशन से अल्टरनेट मेकेनिजम को जो बल मिला है गरीब लोग वहां चले जाते हैं उनको संतोष होता है चलो मुझे न्याए मिल गया जचावी दिली हाई कोड का रिपोर्ट हमने देखा हिस्तान के सब जगाते और मैंने देखा उसमें बार का भी कॉंट्रिब का भी कॉंट्रिबूशन है और वह अपने काम के सिवाय का समय अपने व्यक्तिकर समय से निकाल करके इस काम को करते हैं और उसके कारण गरीब मार्मी को भूर लाब हो रहा है एक एवरनेस भी आई है निकिन एवरनेस को हमें और अधिक बढ़ाना पड़ेगा सामान नेमान पर अद्विक को शिक्षित करना होगा जतना जादा सिक्षित कर पाएंगे उत्रालाब होगा जादा तर जुड़ी शरीत अधिकतम समय हम लोगों के पीछे जाता है बतलब की मोदी ने सरकार सबसे बड़ा लीटिकन सरकार होती है है हर मसले पर सरकार बिढ़ती रहती है मैं कभी हमारे सरकार के लोगों को कहता हूं कि भाई एक टीचर अपने हग के लिए गाया कॉर्ट में उसको न्याय मिला वो जीद गया उसी प्रकार के दसजार टीचर के मसले लटके पड़े हैं उसको आधार बना के दसजार को पुरा करो रहा है अब जुड़ी सरी का बोच क कानुन के दारे में इंड़ीजल को मसले को हम किसी को फ्रिट नहीं कर सकते पता नहीं मैं सारी पारी क्योंको तो नहीं जानता हूं लेकि मैं समझा रहा हूं कि भाई हम इस बोच को कम कैसे करें दूतर मैंने देखा है शायट आज से पचीश-तीस साल पहले राजनीती इतनी मीडिया ट्रिवन नहीं थी और उसके करण संसद में जो बहस होती थी खास करके विदी निर्माड़की वे बहुत एक समिधान के प्रकाश में और भविश्य के लिए उपकारक और जन सामान्य की सुविधा जनक ऐसी कुछ वबस्ताइं विक्षित करने के दिशा में कानून की चर्चा का दाहरा रहता था आज हम जब संदन में चर्चा करते हैं तो उसका रूप एक होता है कौन सरकार लाई है उसके आधार पर ताई होगा कि सामने वाला क्या कहेगा अगर हम वह बैटे था हम वो बोलेंगे हम यहां बैटे हम दूसरा बोलेंगे यह भाल लेकिन जब स्ट्रेंडिंग कपितिय में बसा जाता है तो वह मीडिया में रिपोट्ट्ट नि होता है वहाँ सब मिलकर कि तैकर यह कि देखो भाई कैसे करें समय की मीघ है की विदी न कि टाइलेंट इंपूट हो इसमें और जितने अच्छे कानून हम बना पाएंगे इतना शायद हम न्याय के ख्षेत्र की सबसे बड़ी सेवा कर पाएंगे और यह जिम्मा के इलेक्टेट गवर्मेंट्स का है कि हम लोगों का है कि मैं देखा है कि इन दिनों अंदेश्टन लिए उनिवर्सिटीज में जो खुनहार बच्चे पढ़ने के लिए पहले मैं तो रूटीन कॉलेज में पढ़ते थे और बाद में लोग करने जाते थे इन दिनों इसको एक प्रॉफिशन के रुपे स्विकार करते लिए देखा जा रहा है कि बहुती टैनेंटेड यूथ आज इन यूणिवर्सिटी से निकल्ट हाए उसमें जितना ड्राफ्टिंग के पैसिटी वारा दायरा हम बढ़ाएंगे और ड्रापिंग के लेवल पर ही हमें अगर अच्छा इंपुट मिलेगा और हम अच्छे कानून बना पाएंगे कानून में बढ़ाव लाना है तो भी उस दायरे में बढ़ाएंगे तो डिस्क्रिमिनेशन का या इंटर्प्रेशन का स्कोप नेरो होता जाएगा जीरो करना तो मुश्किल है लेकिन नेरो होता जाएगा और जब इंटर्प्रेशन डिस्क्रिमिनेशन का दाहरा नेरो हो जाता है कब अपने आप ब्लैक और वाइट पढ़कर के कोई तैय कर सकता है जी हाँ यह मिलके रहेगा दूइधा नहीं होती है लेकिन यह कमी आज हम मैसूस कर इसको पूरा करना हो का हम सब को मिलके करना हो अगर इसको हम करपाएंगे तो देश की सेवा ज्यादा अच्छी करपाएंगे मैं इस गोर्डन जुबिली आउसर पर दिल्ली बांगर के उन सभी महानुभावों को अभिनादन करता हूँ, जिनों ने इसमें कॉंट्रिबूट किया है। अनेक जजीश जिनकी सेवाएं इस कॉर्ड को मिली होगी, उनको भी अभिनादन करता हूँ, और भारत की न्याए ववस्ता, सद्यों से उसका एक स्रद्धा का स्थान रहा है, हजारों साल से हम सुनते आए, शास्त्रों में पढ़ते आए हैं, एक स्रद्धा की जगा है ये, उस स्रद्धा रुप स्थान को चोट न पहुंचे, उसका गवरों बढ़ता रहें, उसका सामर्त बढ़ता रहें, उसके लिए, जो जहां हैं सबने अपनी अपनी जिम्मेबारिया निभानी होगी, सरकार में बैटे हुए लोगों ने विशेश निभानी होगी, और मुझे विश्वास है कि ये दिन हम करते रहेंगे, प्रणाम लाते रहेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद हैं.